मेरा नाम है Hardik और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके गुड़हल के पेड़ के जो फूल कलियाँ ही क्यों नहीं आती और कलियाँ आने के बाद वो क्यों झड़ जाती है। उसके कई सारे कारण हैं, तो उनमें से कई कारण मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और ये भी बात बताऊंगा कि इस गुड़हल के पेड़ को आपको इस टाइम कौन सी खाद देनी चाहिए। तो सबसे बड़ा कारण तो कलियाँ गिरने का एक ये होता है कि आपके उधर का टेम्परेचर कितना है। अगर आपके उधर का टेम्परेचर 30 से 35 डिग्री ऊपर है तो फिर आपके गुड़हल की कलियाँ तो गिरेगी। और फिर दूसरा कारण है कि आप अगर अपने गुड़हल के पौधे को ज़्यादा पानी देते हैं या फिर कम पानी देते हैं तब भी आपके गुड़हल की कलियाँ गिर जाती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप ज़्यादा भी पानी ना दें और कम पानी भी ना दें। और तीसरा कारण है कि अगर आपकी गुड़हल का पौधा है और जो पॉट के अंदर लगाए है और वो छत या बालकनी के ऊपर रखा हुआ है, तो जब गर्मियों में छत ज़्यादा ही गर्म हो जाती है तो उसके कारण जो गमले की सतह से गर्मी गमले की मिट्टी के अंदर जाती है और मिट्टी से उस पेड़ की जड़ें भी कमज़ोर हो जाती है और गर्म हो जाती है और वो जलने लगती है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है। और गमले को अगर आप छत पे रखते हैं तो उसके नीचे ईंटें ज़रूर से लगाएं। और आप देख सकते हैं मैं इन सभी चीज़ों का ध्यान रखता हूँ, इसलिए हमारा पेड़ एकदम अच्छे से खिल रखा है। और आप देख सकते हैं, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें कौन सी खाद देनी है और क्या करना है। तो सबसे पहले तो आपको मिट्टी की जो टॉप सॉइल होती है उस पर आपको अच्छे से गुड़ाई कर देनी है। आपको ज़्यादा नीचे से गुड़ाई करनी नहीं है। और कलियाँ झड़ने का एक कारण ये भी होता है कि जब आप गुड़हल के पौधे की बार बार जैसे 15 से 10 दिन में गुड़ाई कर देते हैं तो ये भी गुड़हल के पौधे को पसंद नहीं है। तो आप इसलिए गुड़हल की जो टॉप सॉइल रहती है उसकी अच्छे से गुड़ाई करें 20 से 30 दिन में। और खाद आपको इसके अंदर जो ये गोबर की सड़ी हुई खाद है यही डालनी है आपको, इससे आपके गुड़हल का पौधा के कलियाँ खूब सारी आएगी। तो आपको 2 मुट्ठी खाद ले लेनी है और 2 मुट्ठी खाद आपको डाल देनी है और आपको बार बार इसकी गुड़ाई भी नहीं करनी है। और खाद देते ही आपको पानी डालना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी, भी आप ध्यान रखें ना तो दिन में खाद डालें और खाद डालते ही आपको पानी देना भी ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक ज़रूर से करके जाना।